हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जिसे आप बड़ी आसानी से घर में बनाएंगे और बाहर का खाना छोड़ देंगे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही डिलीशियस चिकन मोमोज़ बनाने की रेसिपी। इसे हम इतनी आसान तरीके से बनाएंगे कि आपका जब भी मन करेगा फटाफट इस मोमोज़ को बनाइएगा, अपनी पूरी फैमिली को खिलाइएगा और आप भी इंजॉय कीजिएगा। और इसी वीडियो में बहुत ही आसान, बिना कोई झंझट, टमाटर और मिर्च को बिना उबाले हम आसान सी मोमोज़ की चटनी भी बताएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो ठेले वाला चिकन मोमोज़ बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगा लेते हैं। तो मैंने गहरे बर्तन में 500 ग्राम मैदा लिया है, एक चम्मच refined oil डालेंगे और साथ में डेढ़ चम्मच नमक डालकर अच्छी तरह से मिलाएंगे। जब आटा नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे गूंद लेना है। न तो इसे ज़्यादा हार्ड गूंदना है, न तो इसे ज़्यादा गीला करना है, बस इस डो को नॉर्मल बनाना है। बस थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसमें पंच लगाना है। जब डो अच्छी तरह से गूंद जाएगा तो इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख देना है। रेस्ट देने से डो सॉफ्ट हो जाता है, मोमो की रोटी बेलने में आसानी हो जाती है। अब एक साइड में हम इसे ढक कर रख देंगे जब तक हम मोमोज़ की फीलिंग्स तैयार करते हैं। फीलिंग बनाने के लिए एक गहरे बर्तन में एक कटोरी पत्ता गोभी कद्दूकस की हुई डालेंगे, एक कटोरी घिसी हुई गाजर, यानी सभी चीज़ों को मैंने कद्दूकस से ग्रेट कर लिया है और एक कटोरी इसमें प्याज कद्दूकस करके डाल दिया है। मैंने इससे सभी सब्जियों को ग्रेट किया है। आप इसमें शिमला मिर्च भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। अब इसमें हम डेढ़ चम्मच नमक मिलाएंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। अब सभी सब्जियों के साथ नमक को अच्छी तरह से मिलाना है। इसे मिलाने के बाद ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि नमक मिलाने के बाद इन सब्जियों से पानी रिलीज़ होगा। तो सब्जियों को नमक के साथ खूब अच्छे से मिलाने के बाद 10 मिनट के लिए इसे ढक के साइड में रख देंगे। तो जब तक सब्जियां अपना पानी रिलीज़ करेंगी, इधर हम स्टफिंग के लिए चिकन को तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम चिकन के इतने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। आप चिकन कीमा से भी इसे बना सकते हैं। अब यहाँ पे लिया है एक बड़ा चम्मच ग्रेट की हुई अदरक और एक बड़ा चम्मच ग्रेट किया हुआ लहसुन और तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च लिया है। इन्हें अभी साइड में रख देंगे। अब पैन में एक चम्मच तेल को गर्म करके आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इनका कच्चापन ख़त्म हो जाने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें हम चिकन को डाल देंगे। अब चिकन को डालकर तेज़ आंच पर खूब अच्छी तरह से इन्हें भूनेंगे। लहसुन अदरक के साथ चिकन को अच्छी तरह से भून लेना है और साथ में आधा चम्मच नमक डालकर इन्हें मिला लेना है। चिकन को भून जाने के बाद आंच को स्लो कर लें। स्लो आंच पर कवर करके तीन से चार मिनट तक चिकन का पानी जल जाने तक और चिकन को गलने तक इन्हें पका लेना है। अब इन्हें हम कवर कर देंगे और स्लो आंच पे इन्हें पकाना है।
अब यहाँ पे चार मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं चिकन का पानी सारा ड्राई हो चुका है, थोड़ा सा पानी बचा है। पानी को तेज़ आंच पर ड्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं चिकन भी बहुत अच्छी तरह से गल चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच mayonnaise और एक चाय के चम्मच से रेड चिली सॉस डालेंगे। अगर आपके पास ये ना हो तो शेजवान सॉस या green chilli sauce डाल लीजिएगा। साथ में आधा बड़ा चम्मच soya sauce ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच vinegar डालेंगे और आधा बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस डालेंगे। अब सभी चीज़ों के साथ चिकन को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप इस स्टेज पे नमक वगैरह चेक कर लीजिएगा चिकन का। चिकन हमारा एकदम रेडी हो चुका है। अब हम आंच को बंद कर देंगे। 10 मिनट के बाद सब्जियां अपना पानी छोड़ चुकी हैं। इस पानी को हमें छान लेना है। देखिए इसमें पानी लग रहा है, इसे हमें छान लेना है। तो एक बर्तन के ऊपर एक बारीक कपड़ा रखकर सारी सब्जियों को कपड़े में डालकर अच्छे से निचोड़कर सारा पानी निकाल लीजिएगा। अगर पानी रह जाएगा तो मोमोज़ बनाने में बहुत परेशानी आएगी। तो इस तरह से सारी सब्जियों को कपड़े में डाल देना है और इस कपड़े की पोटली बनाकर सारी सब्जियों को अच्छी तरह से निचोड़ कर पानी निकाल लेना है। तो देखिए इतनी सी सब्जियों में कितना पानी निकल रहा है, इसलिए जितना हो सके अच्छे से सब्जियों से पानी निकाल लीजिएगा। जितना हो सके हाथ से प्रेस करके इन सब्जियों का पानी निकाल लीजिएगा। सब्जियों को एकदम ड्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इन सब्जियों से कितना पानी निकला है। तो इस तरह से सारी सब्जियों से पानी हमने निकाल लिया है। अब ये जो पानी बचा है इसे आप फेंकिएगा नहीं, ग्रेवी वगैरह बनाने में यूज़ कर लीजिएगा या फिर मोमोज़ की चटनी को बनाते हैं ना उसमें यूज़ कर लीजिएगा। आप इन सब्जियों को किसी बड़े छन्ने में रखकर हाथ से प्रेस करके भी पानी निकाल सकते हैं।
इस पानी को किसी ग्रेवी बनाने में यूज़ कर लीजिएगा।
अब सब्जियों को हमें वापस उसी बर्तन में डाल देना है। सब्जियां बहुत अच्छे से ड्राई हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी पानी नहीं है सब्जियों में। अब ये जो चिकन हमने तैयार किया है उसे इन सब्जियों में मिला देना है। चिकन और ये सब्जियों के साथ में मोमोज़ तो बहुत ज़बरदस्त बनने वाला है। बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। और साथ में ग्रेट किया हुआ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को भी मिलाएंगे। अदरक लहसुन की क्वांटिटी ज़्यादा रखिएगा, कम ना करिएगा। अदरक लहसुन की क्वांटिटी से मोमोज़ का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में बारीक कटी हुई हरी धनिया को मिलाएंगे और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर मिलाना है। अब सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। चिकन वगैरह जितनी चीज़ें हैं सब अच्छी तरह से मैश करते हुए बहुत अच्छी तरह से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं मोमोज स्टफिंग रेडी हो चुकी है। अब चलिए मोमोज़ को बना लेते हैं। सबसे पहले हाथ में सूखा मैदा लगाकर छोटी-छोटी सी लोई बना लेना है। लोई जो है छोटी बनाना है क्योंकि रोटी जब मोमोज़ की बेलेंगे ना तो एकदम ट्रांसपेरेंट दिखनी चाहिए, क्योंकि मोमोज़ की जो रोटी होती है वो ज़्यादा मोटी नहीं होती है, बस पतली पतली सी रोटी बेल लेना है। अब पहले लोई में सूखा मैदा लगाएंगे। अब हमें इसकी छोटी-छोटी सी और पतली रोटी बेल लेना है। तो मोमोज़ की रोटी पतली बेलना है तो इसलिए पहले मैदे की डस्टिंग अच्छी तरह से कर लीजिएगा।
तो इस तरह से हमें रोटी को बेल लेना है। देखिए रोटी हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसके बीच में हम एक चम्मच स्टफिंग रखेंगे और फिर छोटी छोटी सी प्लेट बनाते हुए मोमोज शेप देंगे। एक साइड में प्लेट देंगे और एक साइड में हम प्लेन रखेंगे। आप मेरे हाथ पे देख सकते हैं इतनी छोटी छोटी सी प्लेट बनाना है और सिर्फ एक साइड में प्लेट बनाना है और एक साइड में हमें प्लेन रखना है। इस तरह से हमें चिपका लेना है, यानी कि ऊपर का जो मुंह है उसे बंद कर देना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से एक शेप का मोमोज़ हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब एक और शेप का मोमोज़ हम बनाएंगे। फिर से सूखा मैदा लगाकर रोटी बनाएंगे। मोमोज़ की ख़ास बात क्या होती है, मोमोज़ की ये जो रोटी होती है ना, जितनी आप पतली बेलेंगे मोमोज़ खाने में उतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से हमने दूसरी रोटी भी बनाकर तैयार कर ली है। फिर से रोटी के बीच में एक चम्मच स्टफिंग को रखकर इस तरह से दूसरा मोमोज़ भी बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से पतली पतली सी प्लेट देते हुए ठेले वाला जो मोमोज़ होता है ना, वैसा मोमोज़ हमें बनाकर तैयार कर लेना है। वैसे सेम वैसे शेप का हमें मोमोज़ तैयार करना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ठेले वाला मोमोज़ हमारा बनकर रेडी हो चुका है। किस किस को मोमोज़ का शेप देना नहीं आता है, जिससे नहीं आता है तो वो किसी भी शेप में मोमोज़ को बना लीजिएगा। वैसे स्टफिंग मैटर करता है, शेप मैटर नहीं करता है। स्टफिंग हमारी बहुत टेस्टी, बहुत यमी बनकर तैयार हुई है। आप किसी भी शेप में इस मोमोज़ को बनाएंगे आप बस खाते रह जाएंगे, इतना ज़बरदस्त ये मोमोज़ बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से मेरा तीसरा मोमोज़ भी बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह हमें बाकी मोमोज़ को भी बना लेना है। तो अभी मैंने आधा मोमोज़ बना के तैयार किया है और बची हुई स्टफिंग से हम और भी मोमोज़ बनाएंगे। अब गहरे बर्तन में डेढ़ लीटर तक पानी लिया है और मोमोज़ को स्टीम देने के लिए इस तरह का जाली वाला छन्ना पतीले के ऊपर रखेंगे और छन्ने में ऑयल या बटर लगा लीजिएगा ताकि मोमोज़ छन्ने में चिपके नहीं। अब सभी मोमोज़ को छन्ने के अंदर अलग अलग रखना है, थोड़ी थोड़ी दूरी पर रखना है। मोमोज़ को टच करके ना रखिएगा वरना एक में एक चिपक सकते हैं। जब इतना मोमोज़ स्टीम हो जाएगा तो इसी तरह बाकी मोमोज़ को भी छन्ने में रखकर स्टीम कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं मैंने सभी मोमोज़ को कितनी दूरी पे रखा है। बस इसी तरह आपको इस मोमोज़ को रखना है, इतनी इतनी दूरी पे। अब इसे कवर करके तेज़ आंच पर सात से आठ मिनट तक पकाएंगे, जब तक हम मोमोज़ की चटनी बना लेते हैं। इस चटनी को हम बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे। सबसे पहले सात से आठ लाल मिर्च को तेज़ गर्म पानी में पाँच मिनट तक भीगने के लिए छोड़ देंगे ताकि मिर्च अच्छी तरह से फूल जाए। पाँच मिनट के बाद मिर्च फूल गई है। अब मिर्च को जार में डाल देंगे पानी के साथ में। अगर आपको थोड़ा गाढ़ी चटनी चाहिए तो ये मिर्च वाला पानी जो है आप सब मत डालिएगा, थोड़ा पानी निकाल लीजिएगा। अब तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को टुकड़ों में कटा हुआ डाल देंगे और बारह से पंद्रह कली लहसुन के डाल देंगे।
एक चम्मच भरकर vinegar डालेंगे और एक चम्मच नमक डालकर बिना टमाटर और मिर्च को बॉयल किए हम सिंपल सी मोमोज़ की चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी मोमोज़ की चटनी बनकर तैयार है। अगर आपको ये चटनी पतली लगे तो आप मिर्च के साथ में जो पानी मैंने डाला था वो मिर्च के साथ पानी मत डालिएगा, सिर्फ टमाटर के साथ मिर्च डाल के चटनी बना लीजिएगा। सात से आठ मिनट हो चुके हैं। अब हम मोमोज़ को चेक कर लेते हैं। मोमोज़ हमारा तैयार हो चुका है। आंच को बंद करके सभी मोमोज़ को हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह हम बचे हुए मोमोज़ को भी पका लेंगे। तो इस तरह से हमारा झटपट बनने वाला स्ट्रीट से भी टेस्टी चिकन मोमोज़ बनकर तैयार है। आप इसकी स्टफिंग को देख सकते हैं। देखने में स्टफिंग कितनी बढ़िया लग रही है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये खाने में कितना ज़्यादा टेस्टी होगा। आ रहा है ना मुँह में पानी, बस आप इसे बनाइए और फिर आप बाहर के ठेले वाला मोमोज़ खाना भूल जाएंगे, क्योंकि आज की रेसिपी मैंने आपके लिए इतनी आसान और इतनी ज़्यादा टेस्टी शेयर की है कि आपको बाहर का मोमोज़ अच्छा ही नहीं लगेगा। बस एक बार तो इसे आप ज़रूर बनाइएगा। आप इस मोमोज़ को कब बनाएंगे और आपका मोमोज़ कैसा बना मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज मैंने आपके साथ बहुत ही सिंपल, बहुत ही delicious street style chicken momos की रेसिपी शेयर की है। आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब मिलेंगे हम एक और टेस्टी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।